हमने मेडिटेशन करनी ही है। मैं और मेरे हस्बैंड शाम को रोज़ एक घंटा फिक्स्ड है। पूरी कोशिश होती है कि कुछ इधर से उधर भी हो जाए तो भी ये समय जो हमें मेडिटेशन करनी है वो करनी ही है। और आप जानते भी नहीं हैं कितने सॉल्यूशंस हमारे अंदर से आ जाते हैं उस मोड में जब हम वो कनेक्टेड वाले मोड में होते हैं ना। कितनी बार ऐसा होता है कि when my husband is in the middle of meditation, जब उनकी कभी कभी मेडिटेशन जल्दी ख़त्म कर देते हैं या मेडिटेशन जैसी ख़त्म होती है वैसे ही वो उठ के जाते हैं और अपना लैपटॉप निकाल के उनको कुछ मेल लिखना होता है या कुछ करना उसी समय करते हैं, क्योंकि कुछ इंसाइट आती है, कुछ सोल्यूशन, कुछ आंसर जो हेजी था, जो कन्फ्यूजन में था या जो अभी समझ नहीं आ रहा था, जो साइड में रखा होता कि इसका जब सोल्यूशन आएगा, वो एकदम से कुछ आ जाता है। कितनी चीज़ों में ऐसे हुआ है हमारे साथ, हमारी लाइफ की ऐसी कुछ सिचुएशन है जिसमें इस तरह से आंसर्स आते हैं कि एकदम से क्लैरिटी मिलती है या कुछ एक्शन करने को मिल जाता है कि ये एक्शन करना है, और वो एक्शन जब हम करते हैं तो पता चलता है अरे उस एक्शन ने हमें कितना बचा लिया एडवांस में, नहीं तो ये ये सिचुएशन होने वाली थी। मैं बता नहीं सकती एग्जाम्पल्स की लाइन, वो हमारी लाइफ की अभी के एग्जाम्पल्स हैं जो हम ज़िंदगी जी रहे हैं ना, ये जो डेली लाइफ होती है उस लाइफ को बेहतर करने के लिए, आसान करने के लिए ऐसे ऐसे रास्ते खोले हैं हमारे लिए जो हम जानते भी नहीं थे, जो हम सोच भी नहीं सकते थे, जो हम अपने दिमाग से, अपने एक्शन से कर भी नहीं सकते थे। We would have been helpless. वो हमारे हाथों में ही नहीं होती इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें जो बियॉन्ड आवर कंट्रोल होती। ऐसी ऐसी चीज़ें चेंज की हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें लाई हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें टर्न की हैं, ट्रांसफॉर्म की हैं, ऐसी ऐसी सिचुएशंस प्रिवेंट की हैं और ऐसी ऐसी अच्छी चीज़ें क्रिएट की हैं जो हम खुद से कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि वो ह्यूमन कैपेसिटी के बियॉन्ड होती है। हम अपना जितना मर्जी दिमाग दौड़ा लें, जितना मर्जी अपने माइंड पे गर्व कर लें, प्राइड ले लें, एरोगेंस हो लें कि हम अपनी बुद्धि से, इंटेलिजेंस से सब सॉल्व कर सकते हैं, इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, वो हम इतना तिनका भी नहीं कर सकते थे। ये लिंक्डइन से ज़्यादा बड़ा कनेक्शन है। हम अर्थ पे जन्म लेके आए हैं तो किसी रीज़न के लिए आए हैं, हमें कुछ फुलफिल करना है, रोल्स फुलफिल करने हैं, कुछ पाना है, कुछ खोना है, वो सब तो होगा ही। आपको उस चीज़ से दूर नहीं ले जा सकती, आप चाहें तो भी नहीं ले जा सकती, आप रमन्ना महर्षि थोड़ी बन जाएंगे। कुछ मेडिटेशन की बात कर ली बच्चे ने या कुछ कर ली तो पेरेंट्स को डर लग जाता है, उन्हें लगता है अरे हमारा बच्चा तो योगी बन जाएगा। एक छोटी से छोटी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी को लेने के लिए भी आप साठ साल की उम्र का या सत्तर साल की उम्र का या फिर कुछ रिटायर होने का इंतज़ार नहीं करते हैं, आप बीस पच्चीस साल की उम्र से शुरू हो जाते हैं। वो वर्क, वो इन्वॉल्वमेंट सिर्फ दादा दादियों का काम नहीं है, वो पोते पोतियों का भी उतना ही काम है। और जब मैं ये बोलती हूँ, मेरा मतलब इससे नहीं है कि बच्चे आके माता के जगराते में बैठ जाएं और तालियां बजाएं, उससे मतलब नहीं है। या फिर क्रिश्चियंस हैं तो संडे स्कूल रेगुलरली जाएं और वहाँ पे जो पढ़ाया जाता है अच्छे बच्चों की तरह पढ़ें, नहीं। ये अंदर की जर्नी है, उसके बारे में आप क्यूरियस होना शुरू कर दें, वो क्या होता है, क्यों है, आप कौन हैं इस बॉडी के बियॉन्ड, वो पूछना शुरू कर दें, आंसर्स मांगना शुरू करें, ये आपके लिए क्यों ज़रूरी है ये समझना शुरू करें। सारी इन्वेस्टमेंट, सारी दौलत, सारी पूंजियाँ, सारी वेल्थ, सारी सक्सेसेस, सारी डिग्रीज, सारे एक्ोलेट्स, सारे जो शाइनिंग स्टार्स हमें मिलते हैं ना, जो हम शायद यहाँ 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 कहीं भी लगाएं, वो इसके सामने बेकार हैं।
वैल्यूलेस हैं। I can guarantee you that. आपकी spiritual journey, आपकी आध्यात्मिक इनर जर्नी, ये कोई मलहम नहीं है कि जो आप किसी एडवांस्ड एज पर, आप बड़ी हुई उम्र पर जब कहीं दर्द होगी तब लगाएंगे, या ये कोई नी सर्जरी नहीं है कि जब आपके घुटने घिसने लगेंगे, दर्द करने लगेंगे, तब आप इसका उपचार ढूंढेंगे। ये अध्यात्म को लेकर, spirituality को लेकर एक पॉपुलर समाज में, पॉपुलर कल्चर में इतनी बड़ी मिसकंसेप्शन है, इतनी बड़ी गलत धारणा है कि मुझे समझ नहीं आता कि इस पर हंसूं या इस पर अफसोस करूं। spirituality कोई बुढ़ापे की लाठी नहीं है कि आप बूढ़े होने का इंतज़ार करें और उस समय शुरू करें। ये कोई आपके बुढ़ापे का सहारा नहीं है और ये ना ही कोई हॉबी है या कोई डिस्ट्रैक्शन का तरीका या एस्केप का तरीका या एंटरटेनमेंट का तरीका। अपने पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए किसी भी इन्वेस्टमेंट प्लान में या प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, जिसको आप बोलते हैं कि आपके सो कॉल्ड लेटर एज की फाउंडेशन जो है, फाइनेंशियल जो सॉलिडिटी है, वो सब करने के लिए, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करने के लिए आप साठ या सत्तर साल की उम्र का स्टार्ट वेट नहीं करते हैं। आप अभी जितना जल्दी हो सके आप शुरू हो जाते हैं। तो फिर spirituality के लिए साठ और सत्तर साल की उम्र का इंतज़ार क्यों करते हैं? ये भ्रम, ये मिथ्या, ये गलत फहमी आपको किसने दी कि ये वो ऐसी चीज़ है, ये वो लास्ट चीज़ है जिसको आपका जब मन करेगा, जब और कुछ नहीं बचेगा, जब बाकी सब बेकार लगेगा, जब आपकी और कहीं ज़रूरत महसूस नहीं होगी, तब आप इसका सहारा पकड़ेंगे, तब आप इसकी लाठी पकड़ेंगे और फिर आपके लिए मैजिक वॉन्ड की तरह काम करेगी। अफसोस ही ये है सोसाइटी का, सिविलाइजेशन का, हमारी आजकल की सिविलाइजेशन का। अभी तो मैं फिर थोड़ा सा ठीक होते देख रही हूँ क्योंकि we are coming full circle, एक चक्कर घूम के आ रहे हैं और शायद दिमाग थोड़े खुलने लगे हैं। लेकिन हमारे से जो कुछ साल पहले, कुछ डेकेड्स पहले की जो जनरेशन थी, उसमें मैं ये चीज़ें ज़्यादा देखती कि ये चीज़ें ज़्यादा शुरू हो चुकी थी, ये वाली मान्यताएं कि ये सब बेकार की बातें होती हैं, धर्म की बातें, भगवान की बातें, spirituality की बातें। अब वो बात अलग है कि धर्म और भगवान is not the same as spirituality, लेकिन क्योंकि कॉमन करके लोगों को जो जिनको spiritual journey शुरू होनी चाहिए वो होता क्या है वही समझ नहीं है, तो फिर वो ऑब्वियसली भगवान क्या है, स्पिरिचुअल क्या है, धर्म क्या है, ये अलग कैसे हैं, जुड़े कैसे हैं, अपना अपना अलग अलग क्या मायने हैं, उनको ये समझ होना, ये तो मैं एक्सपेक्ट भी नहीं करूँगी। लेकिन मैं बात सिर्फ ये समझाने के लिए कर रही हूँ कि ये जो सो कॉल्ड जब हम ज़्यादा साइंटिफिक होने शुरू हुए, जब जब ज़्यादा हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ आना शुरू हुई, जब ज़्यादा हमारे पास ग्लोबल एक्सपोजर के तरीके बढ़ने लगे, तो ये भी धारणा साथ में आती गई कि ये वाली सब चीज़ें बेकार होती हैं और जो इन चीज़ों में पड़ता है that's a waste of life, that person is unscientific, that person is stupid, that person is rooted in disbelief या सुपरस्टिशन, और इन सब बातों से कुछ नहीं होता।
काश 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 ऐसी बातें करने वाले लोग अपने ही पैर पे कितनी बड़ी कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं वो खुद ही समझ पाते। शायद ये नहीं समझ पाते तो ये समझ पाते हैं कि जो चीज़ें वो ज़िंदगी में चाह रहे हैं, जैसा फील करना चाह रहे हैं, उन्हीं सब चीज़ों की चाबी जो वो कर रहे हैं, जहाँ वो हाथ पैर मार रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा उस रास्ते पे है जिस रास्ते को वो ठोकर मार रहे हैं। जब आप ये कनेक्शन में इन्वेस्ट करते हैं, इसको डेवलप करते हैं, तो आप किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं, ना अपने माँ बाप पर, ना अपने बच्चों पर, ना समाज पर और ना ही किसी भगवान पर या किसी धर्म पर। ये सिर्फ आपके लिए है। ये आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी वो इन्वेस्टमेंट है जो आपको किसी साठ साल की उम्र पे या सत्तर साल की उम्र पर काम नहीं आएगी। ये आपको पूरी ज़िंदगी जो आपने जीनी है उस ज़िंदगी को जीने में ही काम आएगी। और आप सोचिए, आप उस कनेक्शन को छोड़ देते हैं और बाकी हर तरह की इन्वेस्टमेंट हर महीने करते हैं, हर साल करते हैं, सिवाय इस इन्वेस्टमेंट के जो कि आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है, सिर्फ इस ज़िंदगी की नहीं, कई ज़िंदगियों की जो शायद इसके बाद आने वाली हैं, जो आपको फिर जीनी पड़ेगी। और इसकी शुरुआत करने के लिए आप सबसे लंबा प्रोक्रेस्टिनेशन करते हैं, इंतज़ार करते हैं, रोक लगाते हैं, आनाकानी करते हैं या बिल्कुल इग्नोर, डिसमिस, निग्लेक्ट कर देते हैं। और फिर आप जब बुढ़ापे में पहुंचते हैं, जब आपकी ज़रूरत किसी और को नहीं है, किसी कॉर्पोरेट को नहीं, किसी फर्म को नहीं, आपके शायद बच्चों को नहीं, शायद समाज को उतनी नहीं, शायद आपके आसपास के लोगों को उतनी नहीं, शायद दोस्तों यारों को उतनी नहीं, शायद आपके खुद के स्पाउस को उतनी नहीं, तब आपको ध्यान आता है कि हाँ ये भी कोई चीज़ है तो शायद इससे डिस्ट्रैक्शन हो जाएगा, शायद इसी में कुछ सुख मिल जाए। और तब आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आप जो चाहते हैं उससे सब कुछ मिल जाए। क्यों? जिन चीज़ों में आपने इन्वेस्ट किया है पूरी ज़िंदगी, जिनके ऊपर आपने ध्यान दिया है, फोकस किया है, उनके फ्रूट्स तो आपको पूरी ज़िंदगी के बाद मिलते हैं शायद, या काफ़ी काफ़ी सालों बाद, अरसे बाद मिलते हैं। तो ये आपने कैसे समझ लिया कि जो सबसे ज़रूरी आपकी ज़िंदगी का, आपकी पूरी कॉन्शियसनेस का जो कनेक्शन है खुद के साथ ही, वो आप जब मर्जी चाहे पकड़ लेंगे, जब चाहे उसकी डोर पकड़ लेंगे और तभी आपको सारे फ्रूट्स इकट्ठे मिल जाएंगे। ये जो इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं ना, ये आपको वही ज़िंदगी जीने में मदद करवाएगी, हर रास्ते पर, हर मोड़ पे, जो ज़िंदगी अभी लंबी सी है ना आगे, जितना आप रोज़ लिंक्डइन का पेज खोल खोल के शायद देखते हैं, उसका दस परसेंट भी आप इस पेज को खोलने में अगर इन्वेस्ट करेंगे तो आपके जो फ्रूट्स होंगे ना कुछ समय तक, कुछ सालों में, वो आपकी वही ज़िंदगी जीने में, जो ज़िंदगी में आप तड़पते हैं, स्ट्रेसेस से डील नहीं कर पाते, वही ज़िंदगी डील करने में आपको जो चीज़ देगी वो आपका लिंक्डइन के कनेक्शंस, हज़ार कनेक्शंस भी नहीं दे पाएंगे।
ये बात लोगों की समझ में नहीं आती है। जो स्पिरिचुअल कनेक्शन है वो ज़िंदगी को जीने का तरीका है, it is a way of life, ये कोई एस्केप रूट नहीं है। और बहुत सारे लोग ये भी बात बोलकर मजाक बनाते हैं या अपने आप को सुपीरियर एक्ट करते हैं कि उन्हें लगता है कि कोई स्पिरिचुअल अगर कनेक्टेड है या स्पिरिचुअल बातें करता है या स्पिरिचुअल टूल्स में इन्वेस्ट करता है या अपनी spiritual journey में इन्वेस्ट करता है, specially a person in a young age या मिडिल एज, तो उनको लगता है कि ये तो लूज़र है या ये तो escapist है या ये तो शायद कामयाब नहीं है या सक्सेसफुल नहीं है या कामयाब और सक्सेसफुल होने की जो पोटेंशियल है वो नहीं रखता, इसलिए वो इस तरह की बातें करता है। उनको जीने की गलत चीज़ें सिखाई गई हैं, उनको वो विजडम नहीं मिली, उनके अंदर से वो विजडम नहीं आती, इसलिए ये गलत गलत धारणाओं का शिकार है वो सो कॉल्ड मॉडर्निज्म के चक्कर में। चैलेंजेस भी आएंगे, स्ट्रेसेस भी आएंगे, ऑब्स्ट्रक्शंस भी आएंगे, ऑब्स्टिकल्स भी आएंगे, बड़ी छोटी घटनाएं होंगी, बातें होंगी। जब आपको हज़ार बार स्ट्रेस फील होगा, हज़ार बार हेल्पलेसनेस फील होगी, डिसएम्पावरमेंट फील होगी, जब आप ये समझे ना कि ये जो इन्वेस्टमेंट है ये आप अभी इसलिए करें ताकि आप इन्हीं चीज़ों से बेहतर डील कर पाएँ, तब आप मायने समझेंगे spiritual journey का। जब आप रिटायर हो गए तब तो आपने अपनी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी शायद जी ली, आपने बहुत सारे वो स्ट्रेसेस जो जब हम ज़िंदगी के मझधार में होते हैं, बीच में होते हैं, Householders होते हैं, डेली लाइफ की हमें ताने बानों का ध्यान रखना पड़ता होता है, फिनेंसेस का, इनकम का, घर का, बाहर का, रिलेशनशिप्स का, बच्चों का, जब उस टाइम पे आप जिस सिचुएशन में होते हैं उस टाइम पे आपको चाहिए वो रिसोर्स जो spirituality प्रोवाइड करती है। उस टाइम पे वो समझ, वो विजडम, वो इंट्यूशन, वो इंसाइट, वो जवाब, वो सॉल्यूशंस, वो गाइडेंस, वो क्लैरिटी आपको तब चाहिए होती है ताकि आप ये सब बेहतर कर पाए। तो आप इंतज़ार किस बात का करते हैं? मझधार से किसी कोने पर आ गए, आधी से ज़्यादा बातें ख़त्म हो गई, जब ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा ख़त्म हो गया, तब आप एज ए डिस्ट्रैक्शन या एज ए एहसान करने की सोच में spirituality को क्यों पकड़ते हैं? अगर आपका दिमाग आपको ये बोलता है ना कि ये जो स्पिरिचुअल बातें हैं, ये जो स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ हैं या जो स्पिरिचुअल चीज़ों में इंटरेस्ट लेना होता है वो बेकार की बातें होती हैं या वो आपका टाइम वेस्ट करने वाली बातें होती हैं या वो आपको अभी जीवन की जो असली चीज़ें हैं, जो असली काम करना है, जो हासिल करना है, उससे दूर रखेंगी या डिस्ट्रैक्ट करेंगी, तो ये आपका ईगो वाला माइंड बोल रहा है, माइंड। तो ये अगर थॉट आपके अंदर है कि ये बेकार की बातें हैं और आपको लगता है कि असली दुनिया तो जो माइंड से दुनिया हो रही है, जो आप अपने थॉट से क्रिएट कर रहे हैं, अपने एक्शन से क्रिएट कर रहे हैं, अपने लॉजिक से क्रिएट कर रहे हैं, अपने एनालिसिस से क्रिएट कर रहे हैं, अपनी डिग्री से, एजुकेशन से, अपनी नेटवर्किंग से क्रिएट कर रहे हैं, अपने व्यवहारिक तौर तरीकों से या सोफिस्टिकेशन से क्रिएट कर रहे हैं, वो है, तो आप सबसे बड़े बेवकूफ़ हैं। और अगर आपको कोई ये चीज़ बता रहा है दूसरा जनाब, तो वो भी उसी ईगो फिल्ड माइंड से बोल रहा है, वो भी उसी ईगो माइंड का शिकार है, उसी ईगो माइंड वाले कल्चर का शिकार है। ऐसे इंसानों को इससे ज़्यादा बेहतर कुछ पता ही नहीं है, इसलिए उन्हें यही सच लगता है। तो स्पिरिचुअल पाथ कभी आपको कुछ डिनाई नहीं करता। जो आप प्रारब्ध लेके आए हैं, जो जीवन आपने जीना है वो तो जीना ही है। आपको जो उपलब्धियां मिलेंगी, अगर आपको सक्सेस चाहिए, आपको अबंडेंस चाहिए, आपको सारी चीज़ें मिलेंगी अगर आप वो डिज़र्व करते हैं और आप उसके लिए सही तरीके से काम करते हैं, और अगर आपकी वो डेस्टिनी में भी हैं, आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी। इनफैक्ट spirituality आपको वही चीज़ों की तरफ बेहतर तरीके से लेकर जाएगी जो आप एक अपस्ट्रीम जाने की कोशिश करते हैं या हवा के जो हवा की डायरेक्शन है उसकी, उससे लड़ के जाने की कोशिश करते हैं, वो वही जर्नी आपकी बेहतर कर देगी, वही रास्ते आपके लिए खोल देगी जो आप बंद होने के बाद हथौड़ा लेकर जिन दरवाज़ों को तोड़ने की कोशिश करते हैं वो दरवाजे अपने आप खोल देगी, वही समझ ले आएगी क्या गलत है, जहाँ नहीं जाना, जिससे जाने से आपका टाइम बहुत वेस्ट हो जाएगा। उसी जर्नी में आप जो जर्नी जल्दी कंप्लीट करना चाहते हैं वही आपको एहसास दे देगी कि आप बहुत सारा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे गलत चीज़ों में, आपका रास्ता और लेज़र शार्प और क्लियर और लाइट फील्ड होता जाएगा। आपको ये गलत फहमी भी कहाँ से आती है लोगों को मुझे समझ नहीं आता कि स्पिरिचुअल हो जाएंगे तो दूर हो जाएंगे, या अपने बच्चों को लोग सिखाते हैं कि स्पिरिचुअल हो जाएंगे अगर वो spirituality में कुछ नाम भी ले लिया, कुछ बात भी कर ली, अरे हमारा बच्चा तो घर छोड़ के बाहर चला जाएगा, कमंडल लेके चला जाएगा। ऐसे नहीं होता है। आपका बच्चा महर्षि नहीं बनने वाला है, क्योंकि महर्षि बनने के लिए भी उतने प्रारब्ध होने चाहिए। आप, आपका बच्चा इतना एडवांस नहीं है कि वो स्टेज पे पहुंच जाए, इस तरह से नहीं होता है। स्पिरिचुअल, इतनी स्पिरिचुअल हाइट पे पहुंचने के लिए भी, वो स्टेज पे पहुंचने के लिए कि आपके लिए अब कुछ मायने नहीं रखता, वो भी एक स्टेज होती है, वो सबके बस की बात नहीं है वो स्टेज पे आना। हाँ, ढोंग बहुत रचा लेते हैं कि उस स्टेज पे पहुंच गए, लेकिन असली में जब इंसान उस स्टेज पे पहुंच जाता है वो तो वैसे ही बहुत आगे निकल चुका होता है। तो चिंता मत करें, आपके बच्चे उस स्टेज पर नहीं पहुंचने वाले हैं। जो वो करना चाहते हैं, जो करते हुए देखकर आपको भी खुशी होगी, वही बेहतर और कर पाएंगे। उन्हीं के स्ट्रेसेस कम होंगे, उन्हीं की मेंटल इलनेसेस की प्रोबेबिलिटी कम होगी, उन्हीं की गलत संगत में संगत में पड़ने की प्रोबेबिलिटी कम होगी, उन्हीं के जो स्ट्रेस में जो बीमारियां होती हैं, जो वो गलत काम करते हैं, जो वो चीखते चिल्लाते हैं, जो एंगर का शिकार होते हैं, जो उनके साथ गलत कंपनी होती है, उन्हीं की वो सारी चीज़ें कम होंगी। बहुत सारे रास्ते जो गलत उनके लिए होते हैं और वो चूज़ नहीं कर पाते कि ये है कि सही सही है कि गलत है, वो चॉइसेस उन्हीं की क्लियर होंगी। उन्हीं की जो बहुत सारा जो कंफ्यूजन है, क्लटर है, वो डिसाइड नहीं कर पाते कि सही क्या है, वो क्लटर कंफ्यूजन उन्हीं का कम होगा, बेहतरी होगी हर तरह से। ये समझ बहुत ज़रूरी है। और अनफॉर्चुनेटली क्योंकि कल्चर ऐसा है तो इसमें हम क्या दोष दें लोगों को भी, बच्चों को भी, क्योंकि पेरेंट्स ही ऐसे हैं, उनके बा उनके ऊपर उनके पेरेंट्स ऐसे थे, उनके ग्रैंड पेरेंट्स ऐसे हैं। जैसे मैंने कहा कि ये कुछ डेकेड से ये चीज़ ज़्यादा हो चुकी है, बहुत पुराने समय में ऐसे नहीं होता था। हर चीज़ का महत्व समझा जाता था, हमारी आगे की प्रोग्रेस का, हमारे प्रोग्रेशन का, हमारी मटेरियल वेलबींग का, इस प्रोग्रेशन का कोई कनेक्शन ही नहीं है स्पिरिचुअल जर्नी से। वो तो जर्नी ऐसी होती है, वो कनेक्शन तो ऐसा होता है जो हमारा हर कनेक्शन, हमारी हर जर्नी को बेहतर करता है, हमारी हर रुकावट को कम करता है, हमारे लिए ही रास्ते खोलता है। तो जब हम ये बोलते हैं कि ये जर्नी बेकार की चीज़ है, ये तो लूज़र्स के लिए है, या ये अभी थोड़ी ना आ, मुझे करना है, ये तो मैं इस एज पे करूँगा, या रिटायर होने पे देखी जाएगी, तब की तब देखी जाएगी, तो हम जानते नहीं है कि हम अपने लिए ही क्या कर रहे हैं। जो गड्ढे कम हो सकते थे हम ज़्यादा गड्ढे खोद रहे हैं, जो रास्ता आसान हो सकता था हम उसे और मुश्किल कर रहे हैं, और फिर हम अपने आप को बोलेंगे अचीवर हैं, सक्सेसफुल हैं, हम वो सारे खिताब लेंगे, लेकिन वो चीज़ें हमें और एक प्रोटेक्टेड वे से मिल सकती थी। और कभी ऐसे होता है कि हम गलत जगह पे पहुंच जाते हैं, हमें सक्सेस तो मिलती है लेकिन बहुत गलत तरह से मिलती है, वो बहुत कुछ ले जाती है, बहुत स्ट्रेस ले आती है, इधर से मिलता है तो उधर से कुछ निकाल देती है। उन चीज़ों से हम बच सकते थे क्योंकि ये जर्नी हमें प्रोटेक्ट करती है और वही करने हम आए हैं। जो हम लेसन सीखने आए हैं ना लाइफ में, जो हम बार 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 धक्के खा खा के भी सीखते नहीं हैं, कंप्लेंट्स करते हैं, बिटर हो जाते हैं लाइफ के प्रति कि लाइफ मेरे साथ अनफेयर थी, लाइफ ने मुझे ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, ऐसे नहीं दिया, वैसे नहीं दिया। वो सारी चीज़ों का आंसर है कि आपने खुद से कनेक्शन बनाया होता तो आप ऐसी स्टेट में नहीं होते। वही जो आप लेसन्स नहीं सीख पाए हैं या जो आपको देखने का भी मन नहीं करता या जिनसे आप भागते हैं, वही आप बेहतर सीख पाए होते, और जब सीख पाए होते तो आपकी और बेहतरी और तरक्की और सब कुछ अच्छा ही होता। इंसान की वो जो सोच है कि नहीं मेरा माइंड ही सब कुछ है, मेरी विल ही सब कुछ है, वो गलत है। वो चेंज हो रही है, मुझे दिख रही है, पॉजिटिव चेंजेस दिख रहे हैं, younger generation में भी बहुत लोग हैं, वेस्ट में भी मुझे बहुत दिख रहा है, लोग जो अपने ऊपर काम करते हैं वो वाले लोग बढ़ रहे हैं, और जब काम करते हैं तो उनकी ये समझ अपने आप आने लग जाती है कि माइंड कुछ नहीं है। तो ऐसी जो जनता है, रिलेटिवली पॉपुलेशन है इस तरह की जो भटकी हुई थी, भटके हुए डेकेड्स थी, लेकिन वो डेकेड्स की ऐसी जो पॉपुलेशन है जो वापस समझ में आ रही है, जो वापस इनर वर्क कर रही है, वो बढ़ रही है। This is a very good thing, very positive thing. इसलिए अभी जो लोग अभी ऐसे हैं, जो अभी ऐसे सोचते हैं, वो बहुत अजीब लगते हैं, ऐसे लगता है कि वो कहाँ खोए हुए हैं, कौन सी दुनिया का पार्ट है, अभी इनको कितना आगे जाना है, कितनी इग्नोरेंस में है, कितने अनजान हैं। तो इतने अनजान मत बनिए। जो ज़िंदगी जीनी है ना, उसको जीने के लिए ही आपको स्पिरिचुअल कनेक्शन चाहिए, उसी के लिए आपको स्पिरिचुअल लाइट चाहिए, उसी के लिए आपको स्पिरिचुअल सॉल्यूशंस चाहिए, क्योंकि सबसे हाईएस्ट सोल्यूशन स्पिरिचुअल सॉल्यूशंस ही होते हैं। वो पॉलिटिकल सॉल्यूशंस नहीं होते, वो सोशल सॉल्यूशंस नहीं होते, वो इकोनॉमिक सॉल्यूशंस नहीं होते, वो कोई फेमिनिस्ट सॉल्यूशंस नहीं होते, वो कोई पेट्रियार्कल सॉल्यूशंस नहीं होते, वो कोई कल्चरल, रिलीजियस किसी भी तरह के सॉल्यूशंस नहीं होते, वो सिर्फ स्पिरिचुअल सॉल्यूशंस होते हैं। और वो बाकी ये सारे एस्पेक्ट्स जिनकी मैंने बात की ना, उस सब में घुलते हैं और उन सब में अपने आप उनके हिसाब से सॉल्यूशंस ले आते हैं। अगर आपको ये समझ नहीं थी, आपने बहुत एक उम्र बढ़ने के बाद, रिटायर होने के बाद ये चीज़ समझी है, लेकिन तब भी समझ ली तो बहुत अच्छा हुआ, लेकिन समझ ली तो। उस उम्र में भी अगर आप इसको डिस्ट्रैक्शन की तरह ट्रीट कर रहे हैं या बस एक टीवी में लगा के किसी का प्रचार सुन लिया और फिर टीवी बंद कर दिया, एक पास टाइम की तरह, हॉबी की तरह, एक जिसमें टाइम निकल जाता है उसकी तरह ट्रीट कर रहे हैं, तो कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन अगर आपने उस उम्र में भी, किसी भी उम्र में सच में समझ ली ये बात और सच में अंदर का काम शुरू कर दिया, सच में ये कनेक्शन डेवलप करना शुरू कर दिया, सच में समझ गए कि यही जीवन का सार है, तो आपके आने वाले साल, आने वाली जो ज़िंदगी है वो भी बहुत अच्छे से निकल सकती है, बहुत कुछ और अच्छा हो सकता है, बहुत सारी, क्योंकि उस उम्र में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इंसान को दुख देती हैं, नए तरह के सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं जो दुख देते हैं, जो लाइफ के प्राइम टाइम में अलग सर्कमस्टांसेस होते हैं उस टाइम में अलग, लेकिन वो वो टाइम में भी जो चीज़ें आपको सराउंड करती हैं वो बहुत अच्छे से उसके सोल्यूशंस आपको तब भी मिल सकते हैं। इस चीज़ को अगर आप डिले करेंगे, इस चीज़ को अगर आप डिनाई करेंगे कि ये कुछ होता ही नहीं है, तो आप अपने ही ज़िंदगी में जो बेहतर जीने का तरीका हो सकता था, जिसके लिए आप ग्रैटिट्यूड दे सकते थे, उससे आप अपने आप को दूर रख रहे हैं। हर उस मोड़ को बेहतर और सही जीने का राइट एक्शन उन मोड़ पे, उस हर मोड़ पे करने का ना सिर्फ ये वही तरीका है, बल्कि ये आप जिस लिए आपने जन्म लिया है उसका भी रीज़न है कि आपको स्पिरिचुअली एडवांस होना है, आपको स्पिरिचुअली लेसन सीखने हैं, आपको स्पिरिचुअली अपनी कॉन्शियस को कॉन्शियसनेस को इवॉल्व करना है। ये आपका जीने, आपका बर्थ लेने का रीज़न है। आप एक नौकरी ढूँढने के लिए, एक सक्सेस ढूँढने के लिए, अपने आगे, आपके नाम के आगे टाइटल्स लगे हों, आपके पीछे बहुत सारे लोग घूम रहे हों, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हों, आप इस रीज़न के लिए बॉर्न नहीं हुए। वो चीज़ें भी चाहे आपकी ज़िंदगी में होंगी, लेकिन वो होंगी क्योंकि वो एक जर्नी का पार्ट है, उन हर का, उस हर लेसन का भी एक मीनिंग है, इसलिए वो चीज़ें आपके साथ हो रही है। आपको ये यूनिवर्स ने ये चीज़ें ले देनी है क्योंकि आपकी लाइफ जर्नी में वो किसी ना किसी तरह से कनेक्टेड है, उनका कोई मीनिंग है, कोई मायने है आपके लिए, कोई प्रारब्ध है जो उससे जुड़े हैं, इसलिए वो चीज़ें होती हैं। वो इंसिडेंटल चीज़ें हैं, वो कोर रीज़न नहीं है आपके बर्थ लेने का कि आपको ये एंटरटेनमेंट करना है, ये पार्टीज़ करनी है, ये करना है, ऐसे फ्रेंड्स बनाने, इसलिए आपने जन्म लिया। आपने जन्म सिर्फ स्पिरिचुअली इवॉल्व होने के लिए लिया है। बेहतर हो जाए पिछले जन्मों से, पिछले जन्म से जो नहीं सीख पाए वो अब सीख पाए, वहाँ से उद्धार हो सके, ऊपर बढ़ सके, आपकी कॉन्शियसनेस और एक्सपैंड हो सके, इसलिए बर्थ लिया है। और ये काम के लिए ही, जिस काम के लिए इंसान ने बर्थ लिया है, उस इंसान के लिए पूरी अपनी ज़िंदगी निकालने तक का इंतज़ार नहीं करता इंसान, वो पहले दिन से शुरू कर जाता है, होशो आवाज़ जैसे ही संभाले वैसे ही शुरू कर जाता है। तो बस अगर आपके अंदर बीज था शायद और इसीलिए आप इस वीडियो तक पहुँचे थे, तो ये वीडियो सुनने के बाद आपका शायद वो बीज पनपने लग जाए, या कोई भी स्पार्क की ज़रूरत हो तो हो सकता है ये वीडियो वो स्पार्क बन के आ गया हो। आपके अंदर री कन्फर्मेशन की ज़रूरत हो तो आपको वो री कन्फर्मेशन मिल गया होगी। तो बस इतना ही समझ लेना काफ़ी है। जैसे बोलते हैं ना, समझने वाले समझ गए हैं, जो ना समझें वो अनाड़ी हैं।